तो यहाँ पर इस बॉक्स के अंदर देखेंगे ये हमारा ब्यूटीफुल सा पेन टैब जिसके ऊपर ये लगी हुई है हमारी प्रोटेक्शन शीट, जिसे हटाते हुए आप इसका जो स्मूथ सा सरफेस है ना उसे फील कर सकते हैं। और इसके अलावा इसमें कुछ और बेहतरीन चीज़ें हैं, बट सबसे पहले इस टैब के बारे में देखेंगे, इतना छोटा और इतना हैंडी है, आराम से इसे ईजीली कैरी कर सकते हैं। और ये इसमें एट कस्टमाइज शॉर्टकट कीज़ है, इनके बारे में आगे हम इसमें डिस्कस करेंगे कि इस तरीके से काम करती हैं। और ये इसके नीचे आप स्टैंड कह सकते हैं कि ये जब आप इसे रख के काम करते हैं ना किसी टेबल पे या किसी सरफेस पे, तो बेसिकली क्या है, ये मूव नहीं होता, हिलता नहीं है। कि ऐसा नहीं है कि आप काम कर रहे हैं और वो फिसले फिसले जा रहा है। मैं बहुत देसी भाषा में ना इसे, क्योंकि मैं भी नहीं जानती थी इन चीज़ों के बारे में, काम करना शुरू किया ना तब, तो उसी भाषा में मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगी। तो भैया ये जो पेन जैसा आप लोगों को दिख रहा है ना, इसे स्टाइलस कहते हैं, मतलब कुल मिला के हमारे लिए पेन है मास्टरों के लिए, क्योंकि इससे हम लोग लिखने के लिए काम करने वाले हैं। और ये इसकी निब है, और सबसे अच्छी बात है कि इसमें रिफिल नहीं पड़ती, ये निब पड़ती है। और ये निब एक ही निब नहीं दे रहे हैं आपको ये लोग, ये पूरी दस एक्स्ट्रा निब्स दे रहे हैं। मतलब अगर आपकी एक निब ख़राब हो जाए, पहली बात जो ग्राफिक्स और बहुत हाई लेवल का काम करते हैं ना, उनकी निब जो है तीन तीन चार चार साल में जाके ख़राब होती है। तो अपने लोग मास्टर लोगों का इतना काम नहीं होता, हमें ऑनलाइन क्लास लेनी होती है तो हमारी निब तो ख़राब ही नहीं होती। और ये इसके साथ ही पिन दे रखी है जिससे आप इस निब को जब इसमें दिक्कत हो जाए, ये ख़राब हो जाए, तो आप इसे इससे निकालेंगे और इसे रिमूव करके फेंक दीजिए, ठीक है। और उसके बाद इसी की हेल्प से आप दूसरी निब लगा सकते हो। और दस एक्स्ट्रा निब दे रहे हैं, तो आप समझ सकते हो इसकी ड्यूरेबिलिटी जो है आपको कितनी बढ़िया होने वाली है। और ये जो स्टाइलस है ना, इतना स्मूथ चल जाता है ये। और ये इसके साथ आपको मिल रही है यूएसबी केबल। बेसिकली चाहे तो वायरलेस तो है ये, मतलब वायरलेस एकदम आपको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, बट इन केस अगर आप चाहते हैं तो इस यूएसबी केबल से भी इसे कनेक्ट करके ईजिली काम कर सकते हैं। इतना मतलब इसका एक्सपीरियंस बढ़िया रहा है। ये जो पिन है आपके पास, बेसिकली ये है आपके पास वायरलेस जिसे कह सकते हैं। जब आप इसे अपने फ़ोन के साथ कनेक्ट कर देते हैं तो फ़ोन के साथ ये वायरलेस तौर पर कनेक्ट होना शुरू हो जाता है। और सबसे अच्छी बात इस पेन टैब की ये है कि ये जो दो इसमें आपको ओ टी जी अडेप्टर्स मिल रहे हैं, ये किसी और में नहीं मिलते। आप चाहे कोई से भी वर्जन के, आपका टाइप सी फ़ोन हो उसमें लग जाएगा, और जो पुराने हमारे दूसरी मतलब पोर्ट्स आते थे उनमें भी लग जाएगा। मतलब दो तरीके की आपको ओ टी जी अडेप्टर्स मिल रहे हैं, ये नहीं मिलते, अदरवाइज़ आपको अलग से इन्हें खरीदने पर खर्चा करना पड़ता है। इसकी हेल्प से आप इसे फ़ोन में कनेक्ट कर सकते हो। ये इसकी चीज़ को सबसे बेहतरीन बनाता है कि आप इसे एंड्रॉयड फ़ोन के साथ भी आप अपनी online classes ले सकते हो, क्योंकि आप लोग बहुत ज़्यादा पूछते हो कि मैम क्या पेन टैब जो होते हैं वो फ़ोन से ऑपरेट कर सकते हैं, हम अपनी क्लासेस को जूम पर मीट पे लेते हैं, वहाँ पर ही काम करते हैं। तो यस एग्जैक्टली आप इस वीडियो में देखेंगे आगे कि मैं काम कर रही हूँ उससे। तो ये आप फ़ोन के साथ इजीली काम कर सकते हैं। ये आपका वारंटी कार्ड है।
ये वारंटी कार्ड जो है इजीली मतलब आप अगर इसे इसकी वेबसाइट से रजिस्टर कर देते हैं तो आपकी जो वारंटी है वो आप इसे और बढ़ा सकते हैं। थैंक यू कार्ड दिया हुआ है और इसमें पूरा मैनुअल दे रखा है आपके साथ, एंड्रॉयड फ़ोन का मैनुअल भी और इसका डिजिटल जो यूज़र गाइड है वो भी आपको दे रखा है, जिसमें बता रखा है कि एक्चुअल में क्या क्या इस पेन टैब के कौन कौन से जो बटन है क्या क्या चीज़ पर काम करते हैं। तो वीडियो देख लोगे तो उसके बाद आपको टेंशन होनी ही नहीं वाली, इन सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली पढ़ने के लिए। तो अब देखिए यहाँ पर ये हमने इसे फ़ोन से कनेक्ट किया है। फ़ोन से आप ये कहेंगे कि मैंने जो इसे पावर बैंक से कनेक्ट कर रखा है उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती, ये मैंने ऐसे ही कर लिया था। ये चार्ज्ड है और एक बार अगर आप इसे चार्ज कर लेते हैं तो 10 से 15 घंटे आराम से आपका ये चल जाएगा, दो घंटे में ये पूरा आपका चार्ज हो जाता है, ठीक है। बट स्टिल मैंने पावर बैंक से इसे कनेक्ट कर लिया था, तो आपको किसी से कनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। आप ऐसे ही इसे ऑन करिए, इसका पावर स्विच ऑन करिए और आपके फ़ोन के साथ ये कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि इसमें आपने ये जो वायरलेस जो केबल जो जिसे कहते हैं ना, जो आपकी वाईफाई केबल है वो कनेक्ट करेंगे और देखिए कितना स्मूथली ये आपके फ़ोन में एज अ माउस जैसे आपका लैपटॉप डेस्कटॉप पे काम करते हैं ना, उस तरीके से ये आपके फ़ोन में काम कर रहा है। आप कोई भी चीज़ को सेलेक्ट कर सकते हैं, कॉपी पेस्ट अंडरलाइन, यही तो करना होता है ना ऑनलाइन क्लास में। हमें कुछ लिख के स्क्रीन पे समझाना होता है, हमें अपने बच्चों को कुछ बताना है जब हम अपनी पीपीटीज़ शेयर कर रहे हैं, हमें कुछ हाईलाइट करना है बच्चों को, ठीक है, कुछ सर्कल करके बताना है। तो ये सब चीज़ें लाइव क्लास में काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाती है और हमें लगता है कि बहुत भारी सेटअप चाहिए इन सब चीज़ों के लिए, पता नहीं भैया क्या क्या चाहिए, पर नहीं, यहाँ पे देख रहे हो कितना स्मूथली। और अभी तो मुझे प्रैक्टिस भी नहीं है क्योंकि मेरे बच्चों के लिए तो मुझे इस तरीके की क्लासेस लेनी नहीं पड़ती हैं, मुझे ये अमाउंट जो है इन्वेस्ट करने पड़ते हैं आप लोगों के लिए कि आप लोगों को मैं सही चीज़ जो है वो गाइड कर सकूँ। तो आप लोग देख रहे हो कितना स्मूथली लिख रहा है ये चीज़, ठीक है। अगर फिंगर से या फिर नॉर्मल अगर आप फ़ोन पे लिखते हैं तो इस तरीके से परफेक्शन के साथ, और स्पेशली जो मैथ्स के टीचर्स होते हैं, जो फिजिक्स के टीचर्स होते हैं, जिन्हें भाई साहब ग्राफ्स बना बना के समझाना पड़ता है, तो उनके लिए जो है ये चीज़ ईजी नहीं हो पाती। तो अगर आप इस चीज़ को अपनी ऑनलाइन क्लास में इंट्रोड्यूस कर लेते हैं तो आपकी ऑनलाइन क्लास जो है वो बहुत बेहतरीन हो जाती है। और इसका जो अच्छा लिखने का एक पॉइंट ये भी है कि 60 डिग्री तक ये आपको मोल्ट होके जो मतलब टिल्ट होके जो है काम करने का मौका दे रहा है। इससे आपके ग्राफिक्स और स्मार्ट हो जाते हैं। यहाँ पर इसी वाईफाई जो केबल है इसे आप इस पर कनेक्ट कर देंगे लैपटॉप के साथ और बस देखिए कोई कहीं से कुछ कनेक्ट नहीं कर रखा। ये तो मैंने ऐसे ही पावर बैंक से अपना जो ये पेन टैब है कनेक्ट कर रखा है, अदरवाइज़ आपको इसको भी करने की ज़रूरत नहीं है। और अब ये आपकी जो लैपटॉप की स्क्रीन है उस पर पूरी तरीके से कंट्रोल कर देगा। देखिए किस तरीके से आप पूरी जो जितनी चीज़ें हैं आप ये सब चीज़ें नॉर्मल आप बना सकते हैं, बताइए पेपर पर ही बनना जो हमारा पेन होता है उससे ही पॉसिबल हो पाता है जब हम अपने स्टूडेंट को सामने बिठा के समझा रहे होते हैं, क्योंकि बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है बच्चों के लिए। एक तो बच्चे हमारे जो लर्नर्स हैं वो वैसे ही सामने नहीं बैठे हुए हैं और ऐसे में अगर प्रॉपर वे में हम उन्हें ना समझाएं तो कहीं ना कहीं एक गैप जो है वो मेंटेन हो जाता है। और सबसे अच्छी बात ये है कि यहाँ पर आपको जो है इसमें एट शॉर्टकट कीज़ मिल रही हैं। वो शॉर्टकट कीज़ कस्टमाइज़ है, आप अपनी मर्ज़ी से उन शॉर्टकट कीज़ को चाहे आप zoom in, zoom out, brush in, brush out, save, eraser, undo, redo, जैसे चाहे उन शॉर्टकट कीज़ को आप कंट्रोल कर सकते हैं। जिसका पेन है, जैसे स्टाइलस कहते हैं, उसमें भी आपके दो बटन्स हैं, ठीक है, वहाँ पर भी वो भी कस्टमाइज बटन है, आप उन्हें भी चेंज कर सकते हो। आप चाहो तो उससे जूम इन जूम आउट कर लो, अगर आप चाहते हो अंडू रीडू कर लो, मतलब आपकी मर्जी है। वो बटन्स भी आपके पूरी तरीके से कस्टमाइज। और ये जो फॉर्म सा लुक देता है ना, इसका होल्डिंग, मतलब इतना अच्छा इससे आपकी प्रेशर सेंसिटिविटी आती है, क्योंकि किसी भी चीज़ की प्रेशर सेंसिटिविटी जो होती है वो डिसाइड करती है कि वो चीज़ कितने अच्छे ग्राफिक्स डिज़ाइन करेगी। अगर आप नोट मेकिंग करते हैं तो मैक्सिमम से मैक्सिमम आपको 2048 तक का जो है प्रेशर सेंसिटिविटी की ज़रूरत पड़ती है। अगर आप ग्राफिक्स या इमेजेस बढ़िया बढ़िया पोस्टर्स जो है ड्रॉ करते हैं तो वहाँ पर आपको 4096 लगभग आपकी प्रेशर सेंसिटिविटी जो है वो होनी चाहिए। बट यहाँ पर डोको मिनी जो है आपको ये 8192 प्रेशर सेंसिटिविटी दे रहा है, यानी इतनी बेहतरीन, बहुत हाई है। और इस रेंज में ये मिलना मतलब आ, मुझे कहना चाहिए कि इन लोगों की बहुत अच्छी चीज़ है कि इतनी टेक्नोलॉजी को इसमें इन्होंने सीमित कर दिया और बहुत छोटा सा इतना हैंडी है कि इजीली हम लोग इसे कैरी कर सकते हैं। और अगर रेजोल्यूशन की बात करें, क्योंकि जितना अच्छा आप लोग जानते हैं रेजोल्यूशन किसी चीज़ का होता है, वो चीज़ उतनी बेहतर तरीके से परफॉर्म कर पाती है। और अगर ये कहते हैं ना कि रेजोल्यूशन कैसे पता लगता है, तो एल पी I से, यानी लाइन पर इंचेस, तो इसका 5080 एल पी I है, 5080। और वेट वेट तो इसमें है ही नहीं, 307 ग्राम इसका वेट है। इतनी कंपेटेबिलिटी है। और इसका जो मतलब ये कह सकते हैं आप कि किसी भी चीज़ में, किसी भी आप चाहें इसे अपने विंडोज़ में या फिर मैक में, ओएस में या एंड्रॉयड फ़ोन में, किसी में भी आप इसे इजीली यूज़ कर पा रहे हैं। ये इसकी सबसे अच्छी बात है। ये आपको फोर डॉटेड जो पॉइंट्स दिख रहे हैं, ये इसका एक्टिव एरिया है, आपको इसी के बीच बीच में लिखना होता है। और सबसे बेहतरीन बात यही है कि आप इस पे जो एट ये बटन्स देख रहे हैं, ये इसकी शॉर्टकट कीज़ हैं इस टैब की। यहाँ से आप इन पूरी शॉर्टकट कीज़ को अपने हिसाब से जो इसका सॉफ्टवेयर होता है उसके अंदर जाकर कस्टमाइज़ कर सकते हैं, यानी कि अपने हिसाब से आपको जो सुविधा लगती है, राइट हैंडी है, लेफ्ट हैंडी है, कि भाई आप चाहते हैं इस बटन से जो है वो मेरा जो भी मैं काम कर रही हूँ वो सेव हो जाए, वो इरेज हो जाए, वो अंडू हो जाए, वो रीडू हो जाए, जूम इन हो जाए, जूम आउट हो जाए, ब्रश इन हो जाए या ब्रश माइनस साइज़ का हो जाए, मतलब जो चाहे वो जो है आप अपने हिसाब से सारी चीज़ों को जो है कंट्रोल कर सकते हैं इन आठों बटन से। और सेम आपका जो स्टाइलस है, और सबसे अच्छी बात यह है कि जो आपका ये स्टाइलस है, जो ये पेन है ना, ये बैटरी फ्री है, यहाँ पर आपको जो है बहुत एक छोटे अमाउंट में अपना ऑनलाइन सेटअप आप तैयार कर सकते हैं। तो आप लोगों को मैंने इसका लिंक भी दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, साथ ही साथ एक रेफरल कोड मैं आपको दे रही हूँ। उस रेफरल कोड को अगर आप लोग यूज़ करते हैं तो आपको एडिशनल फाइव परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। और जगह से लेंगे महंगा पड़ता है, बट ऑफिशियल वेबसाइट से अगर आप जाके लेंगे तो एक अच्छे अमाउंट में जो है आपको ये मिल जाएगा। और आप लोगों से ज़रूर डेफिनेटली ये रिक्वेस्ट करूँगी कि आप इस रेफरल कोड को ज़रूर यूज़ करें, क्योंकि तभी ऐसे प्रोडक्ट को मैं आप लोगों के लिए ला पाती हूँ, एक मोटिवेशन मिलता है और कहीं ना कहीं मुझे भी इस तरीके का काम करने के लिए एक हेल्प मिलती है आप लोगों की तरफ से। बाकी और आप लोग किस तरीके के प्रोडक्ट्स का रिव्यू देखना चाहते हैं वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर ज़रूर लिखें और मुझे ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आप लोगों के लिए कितनी हेल्पफुल रही।